Congress अध्यक्ष sonia gandhi ने मोदी सरकार से पर्यावरण को लेकर प्रस्तावित एनवायरमेंटल असेसमेंट इम्पैक्ट ड्राफ्ट को वापस लेने की मांग की है। sonia gandhi ने अपने संपादकीय में संस्कृत के एक श्लोक को उद्धृत करते हुए कहा है कि अगर हम प्रकृति की रक्षा करेंगे तो प्रकृति हमारी रक्षा करेगी। sonia gandhi ने 2018 के आंकड़ों का हवाला देते हुए कहा कि पिछले 6 साल में दुनिया भर के 180 मुल्कों में पर्यावरण के लिहाज से भारत 177वें पायदान तक नीचे आ गया है। ऐसे में सरकार को एनवायरमेंटल असेसमेंट इम्पैक्ट ड्राफ्ट, जिसे लोगों के फीडबैक के लिए अभी प्रस्तावित किया गया है, उसे वापस ले लेना चाहिए। sonia gandhi ने पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी का हवाला देते हुए कहा कि किस तरह से पर्यावरण को लेकर इंदिरा गांधी संवेदनशील थी और उस वक्त की सरकार के दौर में पर्यावरण को लेकर कई सारी नीतियां बनाई गई थी। sonia gandhi ने यह भी आरोप लगाया कि गुजरात के मुख्यमंत्री रहते हुए मोदी सरकार ने उस वक्त ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के नाम पर पर्यावरण को अनदेखा किया था। कई सारे ऐसे नो जोन एरिया में उद्योगों को बढ़ावा दिया था। sonia gandhi ने यूपीए सरकार के दौरान आदिवासियों को लेकर बनाए गए नियमों को डाइल्यूट करने का आरोप मोदी सरकार पे लगाया और ये कहा कि अब वक्त आ गया है कि मोदी सरकार को ये ध्यान रखना चाहिए कि जिस तरह से हर साल स्मॉग के नाम पर, एयर पोल्यूशन के नाम पर 12 लाख से ज़्यादा लोग अपनी जान गंवा रहे हैं, ऐसे में पर्यावरण को लेकर किसी भी तरह से कानून में ढील नहीं दी जानी चाहिए।